बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम आपके लिए न्यू और सुपर इजी पैटर्न पे बना हुआ Crochet Doormat लाए हैं, जो कि दो कलर में हमने इसको बनाया है। आप इसको तीन से चार कलर में भी बना सकते हैं। और फोर प्लाई हमारी वूल है, डबल हमने थ्रेड को कर लिया है, ठीक है। दो लेयर हमने इसको बना लिया है। सबसे पहले हम इसमें मैजिक रिंग बनाएंगे, तो फिंगर्स पे आपने थ्रेड को रैप करना है, ओके। और रैप करने के बाद जो हमारा आ, ये देखिए सेकंड वाला थ्रेड है, इसको फर्स्ट वाले थ्रेड के बीच में से इस तरीके से आपने निकाल देना है, तो हमारी जो मैजिक रिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी इस तरीके से। अब हम इसमें एक चैन लेंगे, ठीक है। एक चैन लेने के बाद इसमें आपने सात सिंगल क्रोशिया बनानी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और लास्ट में ये सात सिंगल क्रोशा। तो वन चेन और सेवन सिंगल क्रोशा हमने मैजिक रिंग में कंप्लीट कर लिए। अब मैजिक रिंग के थ्रेड को आपने अच्छे से खींच लेना है ताकि ये प्रॉपर राउंड शेप में आ जाए। अब फर्स्ट वाले स्टिच में आपको क्रोशा डालना है, ओके। और क्रोशा डाल के जो पीछे वाला थ्रेड है ये वाला, इसको आपने बीच में से स्टिच के निकालते हुए दो लूप्स हैं क्रोशा में, दोनों को ओवर करेंगे तो हमारा सिंगल क्रोशा कंप्लीट हो जाएगा। तो आपने स्लिप स्टिच से इसको लॉक नहीं करना, बल्कि इस तरीके से सिंगल क्रोशा बना लेना है। सेम इसी स्टिच में एक और सिंगल क्रोशा बनाएंगे हम, ठीक है। फर्स्ट वाले स्टिच में आपको two single crochet two time one space यानी सेम स्पेस में बनानी है, ठीक है। अब जो हमारा फर्स्ट वाला सिंगल क्रोशा है उसमें आपने इस तरीके से स्टिच मार्कर लगा लेना है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप इजीली याद रख सकेंगे कि कहाँ से हमारा वर्क जो है स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अगर आप क्रोशा वर्क करते हैं तो फिर तो आप स्टिच मार्कर ना भी लगाएं तो कोई मसला नहीं है, अदरवाइज़ आप लगा लीजिए। अब यहाँ पे हम कलर चेंज करेंगे, तो कलर चेंज करने का भी आपने तरीका जो है ध्यान से देखना है। इस तरीके से बिना स्लिप नॉट लगाए हम इस तरीके से भी जो है थ्रेड को बीच में ज्वाइन कर लेंगे। अब सेम स्टिच में two times two single crochet हम बना लेंगे, ओके। अब हम फिर से कलर चेंज करेंगे। लाइट ब्राउन कलर के थ्रेड को आपने इस तरीके से बीच में कर लेना है और चॉकलेट कलर के थ्रेड को आपने फिर से इस तरीके से पकड़ते हुए पकड़ते हुए हमने इस स्टिच से इस तरीके से निकाल लेना है थ्रेड को। दो लूप्स हैं, दोनों को ओवर करेंगे तो हमारा सिंगल क्रोशा कंप्लीट हो जाएगा। सेम स्टिच में एक और सिंगल क्रोशा बनाएंगे सेम कलर से। तो देखिए हमारे पास दो कलर हैं तो दोनों कलर से आपने दो दो सिंगल क्रोशा हर स्टिच में बनाते जाना है और कलर आपने इस तरीके से चेंज करना है। जब आप दो सिंगल क्रोशा बना लें तो आपने थ्रेड को इस तरीके से बीच में कर लेना है और दूसरे जो हमारे कलर का थ्रेड है लाइट ब्राउन, उसको आपने लेते हुए दो सिंगल क्रोशा सेम स्टिच में बनाने हैं। अब फिर यहाँ पे कलर चेंज करेंगे इस तरीके से। कलर भी आप साथ साथ चेंज करते जाएं तो अलग से आपको कट नहीं करना थ्रेड, दोनों थ्रेड एक साथ ही ये सारे Doormat में चलते जाएंगे। आपको तीन से चार बेसिक जो रो है वो अगर आप समझ लेते हैं, बना लेते हैं आसानी के साथ, आगे भी आप इसको जितना चाहें बड़ा बनाते जाएं तो आपका जो Doormat है वो उतना ही बड़ा बनता जाएगा। सेकंड रो के हमने सात डिज़ाइन डाली हैं। अब लास्ट में हम इसका आठवां डिज़ाइन डालेंगे। तो जहाँ पे हमने स्टिच मार्कर लगाया था उसी स्टिच में आपको लाइट ब्राउन कलर से दो सिंगल क्रोशा कंप्लीट करनी है। तो इस तरीके से टोटल हमारे पास आठ जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो जाएंगे। चार हमारे चॉकलेट कलर के दो दो सिंगल क्रोशा की डिज़ाइन है और चार हमारे लाइट ब्राउन कलर के डिज़ाइन है दो दो सिंगल क्रोशा के, ठीक है। तो इसी डिज़ाइन को ही आपने आगे बढ़ाना है और किस तरीके से बढ़ाना है आपने ध्यान से आगे भी देखते जाना है। सेकंड रो हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसकी थर्ड रो बनाएंगे। तो थर्ड रो को आपने जो है चॉकलेट कलर से स्टार्ट करना है। अब फर्स्ट वाले स्टिच में ही आपको फिर से स्टिच मार्कर लगा लेना है। थर्ड रो के फर्स्ट वाले सिंगल क्रोशा में स्टिच मार्कर लगाने के बाद, और यहाँ पे मैं आपको एक बात गाइड कर दूँ, अगर आप बनाते हुए आपके थ्रेड में इस तरीके से बल आ जाएं तो आपने घुमाते हुए इसके बल साथ साथ निकालते जाएं ताकि बाद में आपको दिक्कत ना हो। ओके, तो एक हमने चॉकलेट कलर से सिंगल क्रोशा बना लिया है। अब जो नेक्स्ट हमारा चॉकलेट कलर का सिंगल क्रोशा है उसमें हमने अपना जो सिंगल क्रोशा है वो इंक्रीज़ करना है, यानी अपना फंदा हम बढ़ाएंगे। तो किस तरीके से बढ़ाना है, जो ये वाला स्टिच है इसमें टू टाइम्स हमने टू सिंगल क्रोशा बना लिए हैं, तो हमारा एक सिंगल क्रोशा यहाँ पे बढ़ गया है। अब कलर चेंज करने के बाद हमने लाइट ब्राउन कलर से एक सिंगल क्रोशा बनाया और जो नेक्स्ट हमारा लाइट ब्राउन कलर का स्टिच है उसमें आपने दो सिंगल क्रोशा दो टाइम्स बना लेनी है, तो हमारा एक सिंगल क्रोशा यहाँ भी बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से आपने एक एक सिंगल क्रोशा बढ़ाते जाना है।
अब आपने कलर चेंज करना है। एक सिंगल क्रोशा बनाया और जो नेक्स्ट स्टिच है उसमें आपने फंदा बढ़ाना है। तो देखिए सेम स्टिच में दो सिंगल क्रोशा आपको टू टाइम्स बना लेनी है। अब फिर से कलर चेंज करेंगे। एक सिंगल क्रोशा आपको सादा बनाना है और उससे पास वाले स्टिच में आपको दो single crochet two times same stitch में बना लेनी है। तो इस तरीके से हमारा पैटर्न जो है आगे बढ़ता जाएगा। ठीक है, अब फिर से आपको कलर चेंज करना है। एक सिंगल क्रोशा सिंपल बनाइए और एक सिंगल क्रोशिया पे आपने अपना जो लुप्स है वो इंक्रीज़ करना है। साथ हमने डिज़ाइन इसमें बना ली है। अब लास्ट में हमारा आठवां डिज़ाइन है। स्टिच मार्कर आपने खोल लेना है। स्टिच मार्कर खोलने के बाद हमारे पास लाइट ब्राउन कलर के दो स्टिच हैं। पहले में आपको सिंपल सिंगल क्रोशा बनाना है, उससे पास वाले स्टिच में आपको अपना जो फंदा है वो बढ़ाना है इस तरीके से। थर्ड रो हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसकी फोर्थ रो बनाएंगे। तो फोर्थ रो का फर्स्ट वाला सिंगल क्रोशा बना के इसमें स्टिच मार्कर आपको फिर से लगा लेना है। एक सिंगल क्रोशा हमने सिंपल बनाया है, इसे पास वाले स्टिच में भी आपको सिंगल सिंगल क्रोशा बनाना है। और ये जो हमारा तीसरा स्टिच है उसमें आपको दो सिंगल क्रोशा एक ही स्टिच में बनानी है, यानी अपना यहाँ पे फंदा आपको इस तरीके से बढ़ा लेना है। तो ये हमारी चौथी रो है। तो चौथी रो में हमारे पास चार ही सिंगल क्रोशिया इस तरीके से कंप्लीट होंगे। एक सिंगल क्रोशा हमने बना लिया, ये दूसरा हो गया और ये तीसरा सिंगल क्रोशा और तीन सिंगल क्रोशा बना के सेम इसी स्टिच में आपको अपना जो लुप्स है वो इंक्रीज़ करना है इस तरीके से। तो हमारे पास चार सिंगल क्रोशा हो जाएंगे। चौथी रो है तो डिज़ाइन के भी हमारे पास चार सिंगल क्रोशा ही इस तरीके से कंप्लीट होते जाएंगे। फोर्थ रो की हमने तीन डिज़ाइन यहाँ पे कंप्लीट कर ली हैं। अब आगे भी आपको सेम तरीके से अपने पैटर्न को आगे बढ़ाना है, यानी हर डिज़ाइन के लास्ट वाले स्टिच में ही आपको लुप्स बढ़ाते हुए इस रो को कंप्लीट करके यहाँ तक लाना है। सात डिज़ाइन हमने बना ली हैं। लास्ट वाला डिज़ाइन हम आपको रिपीट फिर से बना के दिखा देते हैं ताकि अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपको ईज़िली समझ में आ जाए कि किस तरीके से हम इसको बना रहे हैं। तो ओके, दो सिंगल क्रोशा हम सिंपल बनाएंगे और थर्ड वाले स्टिच में अपना लुप्स इंक्रीज़ कर लेंगे।
चार रो हमारे यहाँ पे प्रॉपर कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम इसमें फिफ्थ रो बनाएंगे, पांचवी रो बनाएंगे। तो कलर चेंज करेंगे हम। फर्स्ट वाले कलर को आपने फिर से इस तरीके से लेना है, एक सिंगल क्रोशा बना के, ठीक है। फिफ्थ रो के फर्स्ट वाले सिंगल क्रोशा में आपको स्टिच मार्कर फिर से ज्वाइन कर लेना है इस तरीके से। ओके, चार रो हमने बना ली हैं, ये हमारी पांचवी रो है। तो पांचवी रो में आपको तीन सिंगल क्रोशा सिंपल बनाने हैं और चौथे सिंगल क्रोशा में अपना लुप्स जो है इंक्रीज़ करना है। तो यहाँ पे हमारी पांचवी रो चल रही है, दो तीन चार और ये पाँच। तो पाँच ही हमारे पास सिंगल क्रोशा होने चाहिए। अब हम लास्ट का एक सिंगल क्रोशा इंक्रीज़ करने के बाद कलर चेंज करेंगे और सेकंड वाले कलर को आपने इस तरीके से क्रोशा में लेके एक सिंगल क्रोशा बनाया। ये दो सिंगल क्रोशा हो गए और ये तीन सिंगल क्रोशा, ठीक है। तीन सिंगल क्रोशा आपको हर रो में इस तरीके से पांचवी रो में बनाने हैं और चौथे स्टिच में एक अपना जो लुप्स है सिंगल क्रोशा का वो इंक्रीज़ करना है, बढ़ाना है। तो इसी तरतीब से आपने पांचवी रो को कंप्लीट करना है। हर डिज़ाइन के लास्ट वाले स्टिच में एक एक अपना जो लुप्स है वो इंक्रीज़ करते हुए हम इस रो को कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं यहाँ तक। ओके, तो सेम तरीके से हमने इसकी फिफ्थ रो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। अब लास्ट के स्टिच को आपने स्टिच मार्कर खोल के इस तरीके से बनाना है। सेम स्टिच में आपको टू सिंगल क्रोशा टू टाइम्स इस तरीके से कंप्लीट करने हैं। अब हम फिर से कलर चेंज करेंगे तो ये हमारी आगे सिक्स्थ रो चलेगी, ठीक है, छठी रो चलेगी। तो इसी तरतीब से ही आपको जितना बड़ा इसको बनाना है बनाते जाइए। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, देखिए हर डिज़ाइन की लास्ट वाले स्टिच में ही आपको अपना जो लुप्स है वो इंक्रीज़ करना है, हर डिज़ाइन के लास्ट वाले स्टिच में, ठीक है। तो आठ हमारे डिज़ाइन है तो आठ ही हमारे सिंगल क्रोशा हर रो में बढ़ते जाएंगे। तो इसी तरतीब से हमने इसकी उन्नीस रो बना ली है, ठीक है। तो हमारी नाइन्टीज़ रो यहाँ पे पूरी कंप्लीट हो चुकी हैं। लास्ट का एक हम स्टिच यहाँ पे रिपीट बनाएंगे, ठीक है। तो लास्ट का जो स्टिच है आपने ओवर नहीं करना, दो फंदे क्रोशा में ही आपने इस तरीके से छोड़ देने हैं। और अब यहाँ पे आपने इतना थ्रेड छोड़ते हुए कट कर देना है थ्रेड को, दोनों थ्रेड आपने सीज़र से कट कर देनी है।
मखलूक रिज़्क देनी।
अब किस तरीके से लास्ट में हम इसको अपने वर्क को फिनिशिंग के साथ प्रॉपर लॉक करेंगे तो आपने ध्यान से देखना है, ठीक है। सेकंड वाले सॉरी फर्स्ट वाले कलर को आपने इस तरीके से निकाल के जो हमारा सेकंड वाला दूसरे डिज़ाइन का स्टिच है उसमें आपने इस तरीके से डालते हुए ऊपर जो हम चेन बना रहे हैं सेम इसमें भी आपको चेन बना के अपने वर्क को जो है यहाँ पे वाइंड अप कर लेना है। तो आपने इसी तरतीब से ही इसको लॉक करना है। तो ये बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका ऊपर का जो सरा है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब जो एक्स्ट्रा थ्रेड है इसको आपने बैक पोस्ट पे आपने जो एक्स्ट्रा थ्रेड है उसको एडजस्ट करके नोट लगा के एक्स्ट्रा थ्रेड कट कर देना है। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा Doormat यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसकी किनार बनाना आपको बताएंगे। तो किनार बनाना भी बहुत इजी है और सिंपल है। अगर आप इस तरीके की किनार बनाएंगे तो और भी जल्दी आप बना सकते हैं, बट अगर आपको डिफरेंट डिज़ाइन के आप किनार बनाना चाहते हैं तो वो आपकी चॉइस है, आप बना सकते हो। थ्रेड को आपने इस तरीके से स्लिप नोट लगा के किसी भी डिज़ाइन के बीच में आप डाल सकते हैं। ये राउंड है तो कोई मसला नहीं है, आप किसी भी स्टिच में इसको ज्वाइन करते हुए किनार को स्टार्ट कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये हमारा स्लिप स्टिच का जो स्टिच है इसे ही हम बनाते हुए इसकी किनार बना रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से पीछे वाले थ्रेड को इस लूप्स के बीच में से निकालते हुए हम अपने वर्क को आगे बढ़ाते जाएंगे। बहुत सिंपल है किनार बनाना, आप इस तरीके की किनार बना सकते हैं। अगर चाहें तो डिफरेंट डिज़ाइन जो भी आपको अच्छा लगे, पसंद आए, आप वो भी बना सकते हैं इस तरतीब से। ओके, अब हम आपको पूरी कंप्लीट करने के बाद किनार इसका प्रॉपर लुक दिखाते हैं, ठीक है। तो लास्ट में हम जो है अपने वर्क को वाइंड अप करेंगे। तो किस तरीके से आपने यहाँ पे अपने वर्क को जो है एक्स्ट्रा थ्रेड को ज्वाइन करना है। तो जो हमारा फर्स्ट वाला स्लिप स्टिच है उसमें आपको इस तरीके से जो एक्स्ट्रा थ्रेड है निकाल लेना है। बैक पोस्ट पे जो है अच्छे से एडजस्ट कर लीजिए। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी जो ऊपर की किनार है वो कंप्लीट हो चुकी है, जो हमने पैपिन बनाई है। और यहाँ पे हमारा खूबसूरत और न्यू डिज़ाइन का Crochet doormat ready to use है। I hope आपको बहुत पसंद आएगा। अच्छा लगे वीडियो तो यहाँ से आपने लाइक करना है, प्लीज़ चैनल को भी आपने सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करना है। इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए डिज़ाइन के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।